दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा में मुख्य विषय के अलावा सामान्य अध्ययन यानी GS के भी 30 प्रश्न पूछे जाते हैं, जो आपके अंतिम चयन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। आज की वीडियो में हम असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा 2014 के प्रथम चरण, जो कि दिनांक 7/12/2014 को आयोजित हुई थी, उसका GS का पेपर सॉल्व करेंगे। इससे आपको इस परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्नों का ट्रेंड पता चलेगा कि प्रश्न कहाँ से और किस प्रकार से पूछे जाते हैं। साथ ही इसमें हम कुछ करंट डेटा और करंट अफेयर्स को भी अपडेट करते चलेंगे, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए उपयोगी होगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, 2014 में आयोजित असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा में जो पहला चरण था 7 दिसंबर 2014 को आयोजित हुआ था, इसका पहला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन 20वीं शताब्दी की खोज नहीं है? ऑप्शन है आपके रेफ्रिजरेटर, हेलीकॉप्टर, एयरक्राफ्ट या टेलीविज़न। तो सही उत्तर है ऑप्शन ए रेफ्रिजरेटर। दोस्तों, रेफ्रिजरेटर ये आपकी 20वीं शताब्दी की खोज नहीं है, क्योंकि रेफ्रिजरेटर का आविष्कार 19वीं शताब्दी में माना जाता है। पहली रेफ्रिजरेटर मशीन जैकब पार्किंस ने बनाया था और जैकब पार्किंस को रेफ्रिजरेटर का जनक माना जाता है। और हेलीकॉप्टर, एयरक्राफ्ट और टेलीविज़न ये सब 20वीं शताब्दी की खोजें हैं। अगला प्रश्न है, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, कविता के वर्ग में यानी पोएट्री के वर्ग में 2014 का पुलित्जर पुरस्कार किसने जीता? तो ये प्रश्न आपके लिए करंट अफेयर से पूछा गया था, लेकिन 2014 पुराना हो गया है, अब 2021 पूछा जाएगा। तो दोस्तों, कविता के वर्ग में जो पुलित्जर पुरस्कार हैं, देखिए कविता वर्ग में या पोएट्री सेक्शन में 2021 के पुलित्जर पुरस्कार पोस्ट कॉलोनियल लव पोयम के लिए जो है नताली, नताली डियाज को दिया गया है। ये आपका करंट है। 2021 के पुलित्जर पुरस्कारों में जो है पोएट्री वर्ग का पुरस्कार या कविता वर्ग का पुरस्कार नताली डियाज को पोस्ट कॉलोनियल लव पोयम के लिए दिया गया है। तो सही उत्तर आप इसको नताली डियाज को याद करिएगा। और पुलित्जर पुरस्कार जो 2021 में दिए गए हैं उनसे संबंधित अन्य करेंट डेटा को भी आप तैयार कर लीजिएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें दोस्तों, पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाने वाला ये अमेरिका का सर्वोच्च पुरस्कार है, जिसकी स्थापना 1917 में की गई थी।
अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए कि लव आल शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? तो ऑप्शन है आपके, ऑप्शन जो है क्रिकेट, बैडमिंटन, फुटबॉल या पोलो। तो सही उत्तर है लव आल जो है इस शब्द का प्रयोग बैडमिंटन में किया जाता है। इसके अलावा बैडमिंटन में deuce, smash, drop, let, double fault ये बैडमिंटन में प्रयोग किए जाते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि किस शोध संस्था के द्वारा ये घोषणा की गई कि वह विश्व का सबसे बड़ा चुंबक पचास हजार टन वजनी बना रहा है? किस रिसर्च इंस्टीट्यूट द्वारा ये घोषणा की गई कि वो दुनिया का सबसे बड़ा चुंबक बना रहा है? तो सही उत्तर है Bhabha atomic research centre Bharat. दोस्तों देखिए, मुंबई के ट्राम्बे में भाभा आणविक शोध संस्थान, जिसको कि शॉर्ट में बी ए आर सी बार्क कहा जाता है, उसके द्वारा ये घोषणा की गई थी कि वो दुनिया का सबसे बड़ा चुंबक पचास हजार टन वजनी चुंबक बना रहा है। अगला प्रश्न है कि 28 फरवरी को किस तिथि के रूप में मनाया जाता है, आपको बताना है। तो दोस्तों 28 फरवरी भारत में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है, नेशनल साइंस डे। दोस्तों 28 फरवरी को नेशनल साइंस डे मनाया जाता है और इस तिथि को भारतीय वैज्ञानिक सर चंद्रशेखर वेंकट रमण, सी वेंकट रमण ने दोस्तों क्या है, फोटान के विकिरण की घटना की खोज की थी, जिसे बाद में रमन प्रभाव के नाम से जाना गया। तो सही उत्तर है 28 फरवरी को जो विज्ञान दिवस मनाया जाता है वो रमन प्रभाव के खोज दिवस के रूप में मनाया जाता है। और एक चीज़ और याद रखिए, सी वी रमन के जन्म दिवस के रूप में नहीं मनाया जाता है। तो 28 फरवरी भारतीय वैज्ञानिक चंद्रशेखर वेंकट रमन द्वारा रमन प्रभाव के खोज के उपलक्ष्य में इसको विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला प्रश्न है बिना बोझ के सीखना यानी लर्निंग विदाउट बर्डन, ये जो है इस समिति के अध्यक्ष कौन है? तो सही उत्तर है प्रोफेसर यशपाल। दोस्तों लर्निंग विदाउट बर्डन या बिना बोझ के सीखना, इस समिति के अध्यक्ष प्रोफेसर यशपाल थे और उन्नीस सौ तिरानवे में उन्होंने अपनी रिपोर्ट में लिखा था कि शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम की कमी से स्कूलों में शिक्षण की गुणवत्ता असंतोषजनक रही है और स्कूली शिक्षा में हुए परिवर्तनों के संदर्भ में इस कार्यक्रम की प्रासंगिकता को सुनिश्चित करने के लिए इसकी विषय वस्तु का पुनः निर्माण किया जाना चाहिए। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है, आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए इंदिरा राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद सितंबर 1981, ये सही नहीं है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय 1985, ये सही है। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड योजना वयस्क शिक्षा सही नहीं है। प्रथम शास्त्रीय भाषा कोंकणी, ये भी सही नहीं है। अब आइए देखते हैं दोस्तों, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद या एनसीटीई जिसको शॉर्ट में कहा जाता है, इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ तिरानवे एक्ट के अधीन उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी। तो एनसीटीई की स्थापना उन्नीस सौ पचानवे में। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड योजना दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड योजना ये जो है दोस्तों उन्नीस सौ सत्तासी में शुरू किया गया था प्राथमिक शिक्षा के लिए। और प्रथम शास्त्रीय भाषा आपकी कोंकणी नहीं बल्कि प्रथम शास्त्रीय भाषा तमिल है। तमिल के अलावा दोस्तों कुछ अन्य भाषाओं जैसे तेलुगु, संस्कृत, कन्नड़, मलयालम और उड़िया, इनको भी शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया है। तो इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय यानी इग्नू की स्थापना उन्नीस सौ पचासी, केवल यही विकल्प सही है, अन्य सभी सही नहीं है। अगला प्रश्न है, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन एक केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है, यानी which one of the following is not a measure of central tendency. Option है आपके मध्यमान, मोड यानी बहुलांक, मध्यांक और प्रामाणिक विचलन। तो दोस्तों केंद्रीय प्रवृत्ति की मापों में माध्य, माध्यिका और बहुलक हैं। देखिए माध्य, माध्यिका और बहुलक आते हैं केंद्रीय प्रवृत्ति की मापों में, प्रामाणिक विचलन नहीं आता है। तो सही उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा, प्रामाणिक विचलन केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है। अगला प्रश्न आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन एक वर्णनात्मक शोध का प्रकार नहीं है। वर्णनात्मक शोध का प्रकार कौन सा नहीं है आपको बताना है। ऑप्शन है सहसंबाद, सहसंबंधात्मक शोध, तुलनात्मक शोध, सर्वेक्षणात्मक शोध या प्रायोगिक शोध। तो सही उत्तर है प्रायोगिक शोध या एक्सपेरिमेंटल रिसर्च जो है ये वर्णनात्मक शोध का प्रयोग नहीं है, क्योंकि प्रायोगिक शोध में अनुसंधानकर्ता स्वतंत्र चरों और आश्रित चरों के मध्य कार्यकरण संबंधों का अध्ययन करता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों कि किस वर्ष विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी, यूजीसी को संवैधानिक दर्जा किस वर्ष प्रदान किया गया था? तो सही उत्तर है उन्नीस सौ छप्पन में। दोस्तों विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन की स्थापना कब की गई? अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को की गई थी। यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन की स्थापना अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को हुई थी, लेकिन भारत सरकार के संसद अधिनियम ने इसे वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में संवैधानिक दर्जा प्रदान किया।
अगला प्रश्न है कि भारत का पहला शैक्षणिक संस्थान जिसके पास सुपर कंप्यूटर है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है दोस्तों IIT, IIT Kanpur. IIT Kanpur पहला शैक्षणिक संस्थान है जिसके पास अपना सुपर कंप्यूटर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, नया सॉफ्टवेयर जो है एक संदेश पाठक ये विकसित किया गया है किसके लिए? संदेश पाठक सॉफ्टवेयर किसके लिए विकसित किया गया है? मीडिया के लिए, नेत्रहीनों के लिए, किसानों के लिए या पर्यटकों के लिए? तो सही उत्तर किसानों के लिए। दोस्तों निरक्षर किसानों के लिए 2014 में 2014 में एक नया सॉफ्टवेयर संदेश पाठक विकसित किया गया है जिसकी सहायता से आप मैसेज का जो है मैसेज का वाचन या मैसेज वो पढ़कर सुना देता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कंप्यूटर भाषाओं में से कौन सी एक भाषा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कृत्रिम बुद्धि के लिए प्रयुक्त की जाती है? ऑप्शन है प्रोलॉग, फोर्ट्रान, सी या कोबोल। तो सही उत्तर है दोस्तों प्रोलॉग। प्रोलॉग का फुल फॉर्म होता है प्रोग्रामिंग इन लॉजिक और इस भाषा का विकास 1973 में फ्रांस में कृत्रिम बुद्धि संबंधित कार्यों को करने के लिए किया गया था। तो याद रखिए जो है कंप्यूटर भाषाओं में प्रोलॉग जो है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए प्रयोग की जाती है। अगला प्रश्न है, देखिए class C L A double S, ये पूछा जा रहा है कि क्लास क्या है यानी क्लास का पूर्ण विस्तार क्या है। तो सही उत्तर है क्लास का पूर्ण विस्तार है computer literacy and studies in schools. देखिए option B computer literacy and studies in schools, ये जो है दोस्तों क्लास का फुल फॉर्म है। अगला प्रश्न आइए देखते हैं, जो है ये है प्रश्न संख्या 15। इसमें आपको पूछा गया है कि सूची 1 और सूची 2 के आधार पर सही कोड का चयन करिए। तो देखिए इनपुट डिवाइस, इनपुट डिवाइस क्या है? तो दोस्तों ये जो है इनपुट डिवाइस इसमें यहाँ पर कोई नहीं दिया गया है। एक तरह से देखा जाए तो इनपुट डिवाइस इसमें कोई नहीं है। एम एस डॉस जो है ये सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। कंप्यूटर का मस्तिष्क सी पी यू यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है और कंप्यूटर का जनक चार्ल्स बेबेज को माना जाता है। तो इस आधार पर ये आप इनपुट डिवाइस प्रिंटर जो है ये आउटपुट डिवाइस है, इनपुट डिवाइस नहीं है। लेकिन आप जब इसका मिलान कर लेंगे ए का 3 का तो सही उत्तर हो जाएगा जो है 3 4 2 और 1। तो यहाँ पर 3 4 2 1 इस आधार पर कर लेंगे। लेकिन यहाँ पर आप जान लीजिए कि प्रिंटर जो है ये इनपुट डिवाइस नहीं बल्कि आउटपुट डिवाइस होता है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। वैसे आप एक ऑप्शन गलत है इसलिए इसको मैं स्टार कर रहा हूँ।
अगला प्रश्न है कि दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? यहाँ पर देखिए विश्व पर्यावरण दिवस 2014, ये है small island and climate change, परमाणु बम द्वितीय विश्व युद्ध, श्री सुंदरलाल बहुगुणा चिपको आंदोलन और ओजोन छेद यूरोप। तो यहाँ पर आपको बताना है कौन सा जोड़ा सही नहीं है। दोस्तों विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है। 2014 में इसका थीम था small island and climate change. परमाणु बम द्वितीय विश्व युद्ध में पहली बार प्रयोग किए गए थे। सुंदरलाल बहुगुणा चिपको आंदोलन के प्रणेता हैं। और ओजोन छिद्र ये यूरोप से संबंधित नहीं है बल्कि अंटार्कटिका से संबद्ध है। तो ऑप्शन डी आपका सही जोड़ा नहीं है। अगला प्रश्न है कि बायोडाइवर्सिटी is richer इन, आपको बताया गया है कि जैव पारिस्थितिकी सबसे समृद्ध किन क्षेत्रों में पाया जाता है? तो आप जानते हैं उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों या उष्ण या विषुवत रेखीय क्षेत्रों या उष्णकटिबंधीय जो हमारे वर्षा वन होते हैं दोस्तों, यहाँ पर जैव पारिस्थितिकी यानी सर्वाधिक बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है। अगला प्रश्न है संयुक्त राष्ट्र संघ ने 2005 से 2014 के दशक को किस रूप में मनाने का घोषणा किया है? तो सही उत्तर है आपका सतत विकास के लिए शिक्षा का दशक। सही उत्तर है 2005 से 2014 को संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा सतत विकास के लिए शिक्षा दशक घोषित किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है? सही उत्तर है हिमाचल प्रदेश। दोस्तों ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क ये हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले में स्थित है और विश्व विरासत सूची में भी इसको शामिल किया गया है। हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले में स्थित इस उद्यान को 1999 में राष्ट्रीय पार्क या नेशनल पार्क घोषित किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों कि यहाँ पर देखिए सूची एक और सूची दो के आधार पर कोड चुनना है आपको। गौरा देवी, दोस्तों गौरा देवी चिपको आंदोलन से संबंधित हैं। पारिस्थितिकी शब्द का सबसे पहले प्रयोग एजी टांसले ने किया था। ग्लेशियोलॉजी दोस्तों ग्लेशियर के अध्ययन से संबंधित हैं और पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है। तो सही उत्तर यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा तीन चार एक और दो। अगला प्रश्न है दोस्तों अंग्रेजों द्वारा दिल्ली को राजधानी कब बनाया गया था, आपको बताना है। तो सही उत्तर है 1911 में। देखिए दोस्तों जॉर्ज पंचम के सम्मान में 1911 में दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था, जिसमें भारत की राजधानी जो है वो कोलकाता से दिल्ली स्थानांतरित की गई थी, घोषणा की गई थी कोलकाता से दिल्ली। और 1912 में जो है दिल्ली राजधानी का स्थानांतरण हुआ था, लेकिन 1911 में दिल्ली को कलकत्ता के आधार आ, कलकत्ता के स्थान पर राजधानी बनाया गया था। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा काल भारतीय इतिहास में सल्तनत काल के नाम से जाना जाता है? तो सही उत्तर है 1206 से 1526।
दोस्तों 1206 से 1526 ईस्वी तक के काल को भारत में सल्तनत काल कहा जाता है और सल्तनत काल के जो वंश रहे हैं, सबसे पहला गुलाम वंश, फिर खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश और लोदी वंश रहे हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, आपको बताना है निम्नलिखित शहरों में से कौन सा एक शहर कर्क रेखा के एकदम समीप है, आपको बताना है। ऑप्शन है आपके जोधपुर, दिल्ली, कोलकाता या नागपुर। तो इन विकल्पों में से दोस्तों सही उत्तर है कोलकाता। कोलकाता जो है ये कर्क रेखा के एकदम निकट है। आपके लिए एक जानकारी है कि कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। गुजरात में कर्क रेखा माही नदी दो बार काटती है। दोस्तों गुजरात में माही नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है और ये जो विकल्प दिए गए हैं इसमें कोलकाता कर्क रेखा के सबसे निकट है। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन एक बांध भागीरथी नदी पर बनाया गया है? तो सही उत्तर है टिहरी बांध। दोस्तों टिहरी बांध भागीरथी नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करना है और दिए गए कूट के आधार पर सही उत्तर का चयन करना है। यहाँ पर देखिए दीन ए इलाही, तो दीन ए इलाही नामक एक नए धर्म की शुरुआत अकबर द्वारा की गई थी। दास वंश जो है कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम वंश या दास वंश से संबंधित है। साइमन कमीशन 1928 में भारत आया था। और दोस्तों औषधि या चरक जो हैं औषध शास्त्री माने जाते हैं। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा, चार एक दो और तीन। अगला प्रश्न है किस संविधान संशोधन के द्वारा संपूर्ण प्रभुता संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य के आधार स्थान पर संपूर्ण प्रभुता संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य पढ़ा जाने लगा? तो सही उत्तर है बयालीसवां संविधान संशोधन 1976। दोस्तों बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा 1976 के द्वारा क्या किया गया था कि भारतीय संविधान में तीन शब्द समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द जोड़े गए थे प्रस्तावना में। अगला प्रश्न है कि दोस्तों भारतीय संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? तो सही उत्तर है तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और बारह अनुसूचियां हैं भारत के संविधान में। दोस्तों संविधान के मूल पाठ में 22 भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां थीं। संशोधनों के द्वारा कुछ अनुच्छेद जोड़े गए और कुछ निकाले भी गए। दोस्तों देखा जाए तो क्रम संख्या के अनुसार तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियों से बढ़कर बारह अनुसूचियां संविधान में वर्तमान में हैं।
अगला प्रश्न है रेनबो रिवोल्यूशन। देखिए रेनबो रिवोल्यूशन या इंद्रधनुष क्रांति किससे संबंधित है आपको बताना है। तो सही उत्तर है कृषि और संबंधित क्षेत्रों के समग्र विकास से रेनबो रिवोल्यूशन का संबंध है। तो याद रखिए रेनबो रिवोल्यूशन या जो है इंद्रधनुषी क्रांति का संबंध सभी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से देश के कृषि क्षेत्र में आई विभिन्न क्रांतियों को एक साथ लेकर चलने का है, ताकि कृषि और संबंधित क्षेत्रों का सर्वांगीण विकास हो सके। अगला प्रश्न है 1972 में प्रारंभ की गई गारंटीड रोजगार योजना सबसे पहले कहाँ प्रारंभ की गई थी? तो सही उत्तर है महाराष्ट्र में। दोस्तों 1972 में प्रारंभ की गई गारंटीड रोजगार योजना सबसे पहले उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में महाराष्ट्र सरकार द्वारा लागू किया गया था और बाद में काम के अधिकार को महत्व देते हुए जो है महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना 2005 शुरू की गई है। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है दोस्तों कि बालकों के लिए मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 कब प्रभाव में आया था? तो सही उत्तर है 1 अप्रैल 2010 को। दोस्तों संविधान का जो छियासीवां संविधान संशोधन था 2002, आप जानते हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके द्वारा अनुच्छेद 21 ए जोड़ा गया है, जिसमें ये प्रावधान किया गया है कि राज्य विधि बनाकर 6 से 14 वर्ष के सभी बालकों के लिए निःशुल्क शिक्षा अनिवार्य करने का प्रबंध करेगा और इस अधिकार को व्यवहारिक रूप देने के लिए संसद में निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 पारित किया गया, जो कि 1 अप्रैल 2010 से लागू किया गया। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, जिसमें आपने उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा के आगामी परीक्षाओं के लिए प्रीवियस ईयर्स पेपर रिवीजन के अंतर्गत 2014 का वर्ष 2014 का सामान्य अध्ययन का पेपर आपने रिवाइज किया। और ये प्रश्न पत्र बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि कई प्रश्न दोस्तों यहाँ से भी पूछे जा सकते हैं और इससे आप एक तो प्रश्नों का जो पूछने का ट्रेंड है, उनका नेचर है, किस तरह से पूछे जा रहे हैं, इन सबको आप देख सकते हैं और उसी आधार पर अपनी आगामी तैयारी भी कर सकते हैं। तो ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप इसको रिवाइज कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।